एक बार फिर लेके आ गया हूं आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग वीडियो जिसका नाम है enroll user in Teachable on WooCommerce course sale. आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि जब भी कोई कस्टमर जाके आपके ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म WooCommerce के ऊपर आपका प्रोडक्ट परचेस करता है, कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट, मान लीजिए वो कोई नोट्स हैं, उसने वहां पे वो प्रोडक्ट परचेस किया, खरीदा, देन ऑटोमेटिकली क्या होगा, वो जिस भी प्रोडक्ट को उसने खरीदा है, जो कोर्स उसने खरीदा है, वो कोर्स आपका मौजूद है टीचेबल के अंदर, तो वो खरीदने वाला पर्सन आपके टीचेबल में एज अ यूजर उस कोर्स के अंदर इनरोल हो जाएगा, एज अ स्टूडेंट उस कोर्स के अंदर इनरोल हो जाएगा बिना आपकी इन्वॉल्वमेंट के, एकदम ऑटोमेटिकली। इसके लिए आपको क्या करना होगा, ऑटोमेट करना होगा WooCommerce को टीचेबल से। और बेस्ट पार्ट ये है कि आपको इस ऑटोमेशन को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना जरूरी नहीं है। बस मेरे साथ चल के एक दस मिनट में ये ऑटोमेशन सेट करना है, देन बस उसके बाद आपका पूरा काम इजी हो जाएगा। पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे ये ऑटोमेशन सेट करना है अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. ये है ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। देन ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, क्लिक करेंगे और हम अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देंगे। ओके, सो मैं नाम दे देता हूँ WooCommerce टू टीचेबल। ठीक है, मैंने एक सिंपल सा नाम दिया है, आप चाहें तो कुछ और भी दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इस ही वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे WooCommerce पे आके जब भी कोई हमारा प्रोडक्ट खरीदे, जब भी कोई हमारा कोर्स जो है वो परचेस करे, तो ऑटोमेटिकली वो हमारे टीचेबल के कोर्स के अंदर इनरोल हो जाए, है ना, as a user. Okay, so ऐसा हम चाहते हैं। ऐसा करने के लिए हम फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले चूज़ कर लेंगे WooCommerce को, सर्च किया, चूज़ कर लिया। देन ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू ऑर्डर क्रिएटेड को, क्लिक करेंगे कॉपी पे वेबहुक यूआरएल को कॉपी करने के लिए और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर देंगे अपने WooCommerce को Pabbly Connect से। ओके, सो ये है मेरे वर्डप्रेस का डैशबोर्ड। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें WooCommerce की प्लगइन जो है सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड है। WooCommerce पे आना है और फिर फिर क्लिक करना है सेटिंग्स पे, है ना। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है एडवांस्ड पे। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और रेस्ट एपीआई के साइड में जो वेबहुक्स लिखा है उस पर क्लिक करना है। देन फिर नीचे स्क्रॉल करना है और वेबहुक्स के साइड में जो ऐड वेबहुक लिखा है उस पर क्लिक करके अपनी जो वेबहुक Pabbly Connect ने आपको दी है उसको ऐड कर देना है। पहले नाम देना है अपनी वेबहुक को। ओके, सो मैं नाम दे देता हूँ टीचेबल integration. Simple सा नाम दिया है मैंने, आप कुछ और भी दे सकते हैं। इसको मैं एक्टिव कर देता हूँ स्टेटस को एंड टॉपिक सिलेक्शन के अंदर मैं ऑर्डर क्रिएटेड वाला जो टॉपिक है उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then delivery URL में जो Pabbly Connect ने वेबहुक यूआरएल दिया है उसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। नीचे आऊँगा, क्लिक कर दूंगा सेव वेबहुक पे। चल के चेक करूँगा Pabbly Connect के पास कि यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है या नहीं। ओके, सो तुरंत रे जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे वेबहुक आईडी आ गई है, मींस कनेक्शन सक्सेसफुली हो गया है WooCommerce और Pabbly Connect के बीच में। जस्ट रिकैप्चर वेबहुक पे आपको क्लिक करना है और यस क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे शो हो रहा है waiting for webhook response, means अभी जब भी कोई भी न्यू ऑर्डर क्रिएट होगा आपके WooCommerce में तो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect उसका डेटा यहाँ पे अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलिए एक कस्टमर बन के चलते हैं और कोई प्रोडक्ट जो है ऑर्डर करते हैं। ओके, सो मैं अपना स्टोर विजिट कर लेता हूँ। उसमें से जो प्रोडक्ट मुझे ऑर्डर करना है वो है PHP course. Okay, है ना, क्योंकि मैं चाहता हूँ जब भी कोई उस कोर्स के लिए पेमेंट करे तो ऑटोमेटिकली वो मेरे जो है उसके अंदर टीचेबल के अंदर जो कोर्स मौजूद है PHP का उसमें इनरोल हो जाए। ओके, सो ये रहा PHP का कोर्स। ऐड टू कार्ट पे क्लिक करके मैं इसको ख़रीदता हूँ। ठीक है, then नीचे आता हूँ और प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने अपनी डिटेल्स ऐड कर दी हैं। मान लीजिए मेरा नाम है जैसी मैथ्यू। ओके, जैसी मैथ्यू नाम का जो है मैं जैसी मैथ्यू नाम का मैं कोई कस्टमर हूँ। ओके, और ये कंपनी है मेरी और बाकी की नीचे डिटेल्स मैंने ऐड कर दी हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं मैंने फ़ोन नंबर ऐड किया हुआ है जो नाइन वन जिसमें ऐड किया, तो जब आप अपना पेज बनाएं पेमेंट वाला तो उसके अंदर फ़ोन नंबर के अंदर आप भी ये दे दीजिएगा कि नाइन वन ऐड कीजिए। ओके, सो यहाँ पे मैंने जो है ऐड कर दिया है अपना फ़ोन नंबर भी और मैं प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करके ये ऑर्डर प्लेस कर देता हूँ। ठीक है, सो ऑर्डर प्लेस करूँगा तो Pabbly Connect के पास मात्र 10 से 12 सेकंड के अंदर जो है इस ऑर्डर की सारी डिटेल्स आ जाएंगी। यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं सक्सेसफुली सक्सेसफुली डिटेल्स आ गई हैं हमारे सामने और यहाँ पे ऑर्डर हमारा सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है। तो यहाँ पे 12 से 13 सेकंड के अंदर Pabbly Connect उस ऑर्डर की डिटेल्स अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो आपको वेट करना होगा थोड़ा सा। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं रिस्पांस रिसीव्ड हो गया है। मैं आपको एक बात बता दूं कि रिस्पांस आने में 28 से 30 सेकंड लग गए, तो कभी-कभी लग सकता है इतना टाइम, तो आपको पैनिक नहीं होना है, वेट करना है, एक मिनट तक वेट करना है और आपका डेटा जो है कैप्चर हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे रिस्पांस आ गया और ऑर्डर की सारी डिटेल्स हमारे सामने, चार सौ पचास रुपये का टोटल था। जैसा कि आप देख रहे हैं जैसी मैथ्यू जो कि मैंने अपना नाम ऐड किया था, company address, email address, phone number, first name, last name, सारी की सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे जो है कैप्चर कर ली हैं। ओके, सो अब मैं चाहता हूँ कि ऑटोमेटिकली क्या हो, एक आ, ये जो है जैसी मैथ्यू जिन्होंने परचेस किया है मेरा ये प्रोडक्ट, वो एज आ यूज़र जो है, एज आ स्टूडेंट जो है मेरे कोर्स में ऐड हो जाएं, जो कि है P H P for beginners वाला, जो कि मौजूद है मेरे टीचेबल के अंदर। ओके, सो ऐसा करने के लिए सबसे पहले मुझे क्या करना होगा, प्लस बटन पे क्लिक करके एक एक्शन स्टेप ऐड करनी होगी। एक फीचर का यूज़ करना होगा Pabbly Connect के, जिसका नाम है फिल्टर। फिल्टर का यूज़ क्यों करेंगे हम? इसलिए करेंगे क्योंकि अभी अगर हम फिल्टर यूज़ नहीं करेंगे तो जितने भी प्रोडक्ट हमारे WooCommerce के अंदर मौजूद हैं, अगर कस्टमर उनमें से कोई सा भी प्रोडक्ट खरीदेगा तो वो ऑटोमेटिकली जो है PHP beginners का स्टूडेंट बन जाएगा, अगर हम फिल्टर नहीं लगाते हैं तो। अगर, अगर और अगर हम फिल्टर लगा देंगे तो सिर्फ जब कस्टमर हमारा ये वाला प्रोडक्ट खरीदेगा जिसका नाम है PHP beginners for course, okay, ये PHP for beginners वाला जो प्रोडक्ट है इसको खरीदेगा, तब ही वो हमारे टीचेबल के इस कोर्स के अंदर जिसका नाम है PHP for beginners, इसमें as a student add enrol होगा। ओके, सो इसके लिए हम फ़िल्टर यूज़ करेंगे। यहाँ पे सर्च करता हूँ फ़िल्टर को और चूज़ कर लेता हूँ और एक ऐसी कंडीशन जो है लगा देता हूँ। सिलेक्ट लेवल पे क्लिक करके WooCommerce पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं अपना प्रोडक्ट जो है चूज़ कर लूँगा। Okay, product name, okay, so यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ प्रोडक्ट नेम, यहाँ पे लिख देता हूँ प्रोडक्ट नेम, ये रहा, ठीक है। आ, ये प्रोडक्ट आईडी आई है हमारे सामने, आइटम नेम होगा शायद से, यहाँ पे आपको सर्च करना है आइटम, ओके, ये रहा, ठीक है। Line item name PHP for beginners, ये मैंने यहाँ पे मैप कर दिया और सिंपली मुझे जो है इसी को कॉपी करके सामने पेस्ट कर देना है। कहाँ पे? PHP for beginners हमारा, ओके, सो ये रहा line item name, line item ID के नीचे ये रहा नेम, इसको कॉपी करना है और नीचे आके यहाँ पे वैल्यू के अंदर आपको पुट कर देना है। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आइटम का नाम equals to PHP for beginners होगा तभी ये ऑटोमेशन आगे रन करेगा, अदरवाइज और किसी प्रोडक्ट के लिए नहीं करेगा। सिंपल भाषा में जब आपका जो प्रोडक्ट है जिसका नाम है PHP for beginners जो WooCommerce के अंदर मौजूद है, जब कस्टमर उसको खरीदेगा, परचेस करेगा, तो ही वो आपके टीचेबल के इस कोर्स में जिसका नाम है PHP for beginners इसमें ऐड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ठीक है, क्लिक करेंगे सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे तो आप देख पाएंगे कंडीशन ट्रू है, क्योंकि अभी जैसी मैथ्यू ने PHP for beginners वाला प्रोडक्ट ही खरीदा है, that's why ये जो है एज अ स्टूडेंट ऐड होंगे हमारे टीचेबल के कोर्स में। ठीक है, then अब नीचे आ जाता हूँ और यहाँ पे मैं चूज़ कर लेता हूँ अपनी लास्ट एप्लीकेशन में टीचेबल को, क्योंकि टीचेबल के अंदर ही मैं इनरोल करूँगा इनको स्टूडेंट को, है ना, हमारे कोर्स में। ठीक है, एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा enrol user in course, okay, choose कर लिया। Then click करूँगा कनेक्ट पे, then उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए आपको ईमेल पासवर्ड, जो ईमेल पासवर्ड आप अकाउंट जब लॉगिन करते हैं तब जो आप डालते हैं वही वाला ईमेल और पासवर्ड यहाँ आपको डालना है। Then सब डोमेन में आपको बता देता हूँ, आपको आना होगा सब डोमेन के लिए टीचेबल पे और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा, साइट्स पे क्लिक करना होगा, साइट जो लिखा है है ना, साइट पे आप क्लिक करेंगे। देन उसके बाद आपको क्लिक करना है डोमेन्स पे, है ना। तो यहाँ पे आपकी डोमेन आ जाएगी, डोमेन के अंदर जाना है आपको और जो डॉट लगा है डॉट से पहले का पार्ट कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है और क्लिक करना है सेव पे, तो आपका जो कनेक्शन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। ठीक है, तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे क्लिक करके अपने पुराने कनेक्शन का यूज़ करूँगा क्योंकि एक बार मैं कनेक्शन बना चुका हूँ। देन यहाँ से मुझे कोर्स को जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मेरे चार कोर्सेज के नाम आ रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, स्पोर्ट ट्रेनिंग, रिएक्ट वगैरह। ओके, सो मैं दिखा देता हूँ आपको, ये रहे वो चारों कोर्स। तो इनमें से मैं जिसको भी सिलेक्ट करूँगा उसी में वो पर्सन ऐड होगा। Okay, so P H P for beginners वाले कोर्स में मैं चाहता हूँ कि वो एज अ स्टूडेंट ऐड हो जाएँ, जिन्होंने ख़रीदा है वो प्रोडक्ट हमारा जैसी मैथ्यू ने। देन जो जिसको मैं एज अ स्टूडेंट ऐड कर रहा हूँ उसका ईमेल मुझे यहाँ पे जो है ऐड करना होगा। उसका ईमेल मुझे कहाँ से मिलेगा? ईमेल मुझे मिल जाएगा जो है Pabbly Connect ने जो डेटा कैप्चर किया है उसके अंदर। ओके, सारी डिटेल्स हैं इसमें कस्टमर की जिसने जो है प्रोडक्ट खरीदा है हमारा, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ ऊपर ये रहा फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ये रहा ईमेल। ओके, सो ये ईमेल मुझे यहाँ पे ऐड कर देना है। ऐसा करने के लिए मैं मैपिंग का यूज़ करूँगा। मैपिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में ऐड कर सकते हैं। कैसे, अभी करके दिखाता हूँ। ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आया WooCommerce का, क्लिक किया WooCommerce पे, सारी डिटेल्स ओपन हो गई, है ना। तो अब हमें क्या करना है, फाइंड करना है ईमेल। तो ये रहा बिलिंग ईमेल, क्लिक करके मैप कर दिया। इसी प्रोसेस को मैपिंग कहते हैं और जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट भी। क्यों इंपॉर्टेंट है बताता हूँ। जैसे कि अगली बार जब कोई दूसरा कस्टमर आएगा और वो हमारा PHP for beginners वाला प्रोडक्ट WooCommerce से परचेस करेगा तो ऑब्वियस सी बात है उसका कुछ दूसरा ईमेल एड्रेस होगा। तो जब वो दूसरा ईमेल एड्रेस जो भी होगा ऑटोमेटिकली उस ईमेल एड्रेस को Pabbly Connect इस वाली फील्ड में मैप कर देगा जब ये ऑटोमेशन ऑटोमेटिकली रन करेगा तो। ओके, दैट्स वाई मैप करना इंपॉर्टेंट है। ओके, और यहाँ पे आ जाता हूँ यूज़र नेम पे। ओके, सो यूज़र नेम हम जो आशी राय का, वो आशी राय बोल रहा हूँ, जैसी मैथ्यू का जो नाम है वही मैं दे देता हूँ, जैसी, और इसके बाद स्पेस दे के मैथ्यू। ठीक है, यूज़र नेम मैं इनको यही दे रहा हूँ। ठीक है, देन नीचे आऊँगा और पासवर्ड देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, नहीं तो जस्ट क्लिक कीजिए save and send test request पे। तो ये जो जैसी मैथ्यू हैं ये सक्सेसफुली इनरोल हो जाएंगे एज अ स्टूडेंट हमारे टीचेबल के पीएचपी वाले कोर्स में। ओके, सो चल के चेक करते हैं, है ना, हमारे कोर्स के अंदर। ओके, सो यहाँ पे अभी 15 इनरोलमेंट्स हैं, चल के चेक करते हैं, ओपन कर लेते हैं हम पहले हमारे कोर्स को और यहाँ पे क्लिक करेंगे स्टूडेंट्स के ऊपर और चेक करेंगे कि जैसी मैथ्यू के नाम से कोई स्टूडेंट है या नहीं। ओके, सो नीचे स्क्रॉल करता हूँ और देखता हूँ यहाँ पे जैसी मैथ्यू के नाम से कोई यहाँ पे हमारा जो है है कि नहीं।
ओके सो रिफ्रेश किया मैंने अभी एक बार और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे 16 स्टूडेंट्स हो गए हैं और सबसे नीचे जब आके मैंने देखा तो जैसी मैथ्यू, जैसा कि आप देख रहे हैं few seconds ago as a student enrol हो गए हमारे पीएचपी के कोर्स के अंदर, जिनका ईमेल एड्रेस ये है। ओके सो इसकी प्रेजेंस बता रही है कि हमने हमारा ऑटोमेशन जो है सक्सेसफुली सेट कर दिया। जस्ट अब हमें सेव पे क्लिक करना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अभी ये ऑटोमेशन बिल्कुल परफेक्टली ऑटोमेटिकली वर्क करेगा। क्या होगा, जब भी कोई ऑर्डर क्रिएट होगा और उस ऑर्डर के अंदर किसी पर्सन ने पीएचपी फॉर बिगिनर्स जो है परचेस किया होगा तो ऑटोमेटिकली वो पर्सन जो है आपके इस कोर्स के अंदर जिसका नाम है पीएचपी फॉर बिगिनर्स उसके अंदर एज अ स्टूडेंट ऐड हो जाएगा, जैसे कि ये जैसी मैथ्यू हुए हैं। पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी, आपके इन्वॉल्वमेंट की ज़रा भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। आपका बस आपने ये ऑटोमेशन सेट कर दिया, आपका काम ख़त्म हो गया। जब तक ये वर्क फ्लो ऑन है ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली होती रहेगी। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thanks.